नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज है रंग पंचमी दोस्तों, और आपको और आपके परिवार को रंग पंचमी की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों हम इस वीडियो में बात करेंगे निफ्टी के बारे में और बैंक निफ्टी के बारे में कि अपन मंडे के दिन किस तरीके से प्लान करने वाले हैं। दोस्तों बताना चाहता हूं यार कि जो मैं आपको यहां पर लगातार जो मेरी वीडियोज़ आ रही है, गुरुवार के दिन मैंने आपको यहां पर कुछ लेवल दिए थे, प्रॉपर काम हुआ है। फिर यहीं पर बात करते हैं अट्ठाईस मार्च के लिए मैंने कुछ आपको लेवल दिए थे, बैंक निफ्टी को ये वाला लेवल दिया था, प्रॉपर वर्क हुआ। एंड यहाँ पर मैंने क्लियर बोला था कि बाईस दो सौ का अगर ब्रेकआउट होता है मार्केट में तो कहीं ना कहीं निफ्टी ऊपर जाएगा। बाईस तीन सौ एंड बाईस तीन सौ पचास के टारगेट मैंने आपको निफ्टी में दिए थे। अगर आप चेक करोगे तो भैया बाईस पाँच सौ तक अपना यहाँ पर निफ्टी गया है। दोस्तों काफ़ी लोग सोचते हैं कि यार मैं जो लेवल बताता हूँ उसको कोई प्रैक्टिकल नहीं होता है, बट दोस्तों काफ़ी लोग ये भी कहते हैं मेरे कमेंट बॉक्स में, सर आप एक व्यू क्यों नहीं बताते हो मार्केट में। देखो इस मार्केट को कोई प्रेडिक्ट नहीं कर सकता। हम यहाँ पर ये सोच रहे हैं कि यार अगर ये लेवल ब्रेक होगा तो अपने लिए काम आएगा। दोस्तों मैं वही बताऊंगा, जैसे मैं यहाँ पर लगातार बता रहा हूँ ना किस तरीके से होते हैं और लेवल काम भी करते हैं। काफ़ी लोग लेवल पे प्रॉपर काम भी करते हैं, पैसा ही बनाते हैं। दोस्तों अगर आप पैसा बनाते हैं तो कमेंट जरूर कीजिएगा ताकि उन लोगों को भी लगे कि हाँ यार वास्तव में लेवल काम करते हैं। दोस्तों कहीं ना कहीं वीडियो बहुत खास होने वाला है क्योंकि हम इस वीडियो में डेटा को देखेंगे, साथ में ग्लोबल को देखेंगे, साथ में अपन यहाँ पर बहुत कुछ डिस्कशन करने वाले हैं। तो कहना चाहता हूँ वीडियो को एंड तक वॉच कीजिएगा। एंड दोस्तों अगर आपने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिएगा। ग्यारह बज के पैंतीस मिनट के आसपास हमने यहाँ पर एक पेपर ट्रेड ऐसे लर्निंग पर्पज़ के लिए हमने यहाँ पर सेवेंटी फोर थाउजेंड का पुट ऑप्शन दिया था। टू फोर्टी फाइव का प्राइस था, इसने हाई बनाया है चार सौ रुपये का, तो वहाँ पर दोस्तों वन फिफ्टी फाइव पॉइंट मिले हैं। तो अगर आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कीजिएगा, जहाँ पर हम क्रिप्टो की बातें करते हैं, जहाँ पर हम चार्ट प्रॉपर शेयर करते हैं, जहाँ पर मैं आपको अलर्ट देता हूँ। एंड दोस्तों कहना चाहूँगा यार मेरे नाम से बहुत सारे फेक टेलीग्राम चैनल हैं, उनसे बच के रहिएगा। अगर आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना चाहते हैं दोस्तों तो मैं यही कहूँगा कि लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से ज्वाइन कीजिएगा। मेरा व्हाट्सअप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है, नहीं ज्वाइन हो पा रहे हो तो वहाँ से आप मेरे को मैसेज कर दीजिएगा, मैं आपको लिंक दे दूँगा। तो मैं यही कहूँगा कि यार फ्रॉड से सावधान रहिएगा दोस्तों। ये बहुत सारे लोग फ्रॉड है जो मुंबई महाराष्ट्र की तरफ बैठे हुए हैं, जो मेरे नाम से फेक टेलीग्राम चैनल बनाए हुए हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। यही लास्ट बार यही कहूँगा वीडियो स्टार्ट करने से पहले यार अगर आपने आपके भाई को सपोर्ट नहीं किया है तो गाइस सब्सक्राइब करो, क्योंकि दोस्तों आज यहाँ पर 63.1 के सब्सक्राइबर हो चुके हैं। मतलब दोस्तों आप लोग सपोर्ट कर रहे हो तभी यहाँ पर ये नंबर आ चुका है। मुझे पूरा विश्वास है इस वीडियो को देखने के बाद अगर ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक करोगे, साथ में सब्सक्राइब भी करोगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। स्वागत करता हूँ वापस में आपका। चलिए हम आ जाते हैं ग्लोबल पे, ठीक है। देखो अगर हम डाउ जोन फ्यूचर को देखें तो डाउ जोन फ्यूचर दोस्तों।
अगर देखें ऑलमोस्ट यहाँ पर ये फ्लैट क्लोज हुआ है, बट अगर हम ग्लोबल मार्केट को देखें, ग्लोबल को समझे, अगर अपन यहीं पर आ जाते हैं, डाउ जोन को अगर अपन देखें तो डाउ जोन ओनली गाइस यहाँ पर 0.12% पॉजिटिव है। एस एन पी 500 यहाँ पर पॉजिटिव क्लोज हुआ है, नेस्डेक 100 नेगेटिव क्लोज हुआ है और नेस्डेक यहाँ पर थोड़ा सा नेगेटिव क्लोज हुआ है। मतलब ओवरऑल देखा जाए तो जो यूएस मार्केट है वो पॉजिटिव क्लोज हुआ है, ओनली फ्लैट जिसे बोलते हैं ना, ज़्यादा पॉइंट से ज़्यादा ये पॉजिटिव क्लोज नहीं हुआ है, ओनली पॉजिटिव ही क्लोज हुआ है, ठीक है। बट अगर अपन यहाँ पर अपना ग्लोबल मार्केट देखें, जितना ताइवान, चाइना, वाइना जो जो होता है वो यहाँ पर पूरा पॉजिटिव देख रहा हो, आपके सामने दिख रहा होगा, अपने को ये पॉजिटिव ही देखने को मिल रहा है। चलिए यहीं पर अपने डेटा चेक कर ले, डेटा से क्या पता चल रहा है कि यार कहीं ना कहीं मार्केट का जो सेंटीमेंट है, जो ग्लोबल सेंटीमेंट है, वो अपने को यहाँ पर पॉजिटिव देखने को मिल रहा है। फिर आ जाते हैं डेटा। देखो दोस्तों डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं हमेशा जितने भी लेवल होते हैं, जितने मेरे लेवल चेक करते हो ना, मैं बिना डेटा के देखे हुए लेवल मार्क नहीं करता हूँ। मैं डेटा को यूज़ करता हूँ, उसके बाद ही लेवल को मार्क करता हूँ कि हाँ यार ये लेवल ब्रेक होगा ना, और डेटा ने साथ दिया ना तो प्रॉपर काम करेगा। चलिए <coughs> सॉरी गाइस, निफ्टी पर आते हैं। निफ्टी के बाईस तीन सौ के लेवल पर दोस्तों अभी भी हैवी पुट राइटिंग है, बाईस दो सौ अभी भी यहाँ पर हैवी पुट राइटिंग है। फिर हम आ जाते हैं थोड़ा सा यार, हाँ डेट यही है ना, हाँ बाईस एक सौ हैवी पुट राइटर बैठे हुए हैं, बाईस हज़ार के लेवल हैवी पुट राइटर बैठे हैं। बट इन लेवल पर दोस्तों क्या ना कॉल राइटिंग भी आ चुकी है। कॉल राइटिंग क्यों आई है मैं आपको चार्ट दिखाऊंगा, उसके पीछे का रीज़न है एक। फिर यहीं पर बात करते हैं बाईस चार सौ के लेवल पे यहाँ पर हैवी कॉल राइटर है, मतलब एक प्रॉपर ये रिजेक्शन लेवल की तरह काम करने वाला है अपना निफ्टी में बाईस चार सौ का लेवल एंड बाईस पाँच सौ तो प्रॉपर यहाँ पर काम करेगा। तो आई होप आपको यहाँ पर डेटा समझ में आ गया होगा। अगर अपन ओवरऑल डेटा चेक करें तो वो हमको जो है पुट राइटर, अगर अपन पुट राइटर चेक करें जो पुट सेलर होते हैं पाँच करोड़ सत्तर लाख, और वहीं अगर अपन कॉल राइटर चेक करें तो पाँच करोड़ नौ लाख। अगर मैं डेटा को देखूँ, डेटा को समझूँ तो मुझे डेटा दोस्तों ये कहीं ना कहीं साइडवेज एंड वॉलेटाइल का मुझे ये साइन दे रहा है। बट कहीं ना कहीं कुछ लेवल है दोस्तों जहाँ पर अगर आप लेवल को फोकस करते हो ना तो वहाँ पर आप बहुत प्यारा प्रॉफिट कमा सकते हो। चलिए जी हम यहीं पर आ जाते हैं, थोड़ा सा अपन बैंक निफ्टी का डेटा चेक करते हैं। देखो आपको दिख रहा होगा बैंक निफ्टी में आखिर में हो क्या रहा है, दो करोड़ अठहत्तर लाख, यानी यहाँ पर कॉल राइटर भी सेम है और पुट राइटर भी यहाँ पर ऑलमोस्ट सेम है। बट अगर अपन कुछ लेवल चेक करें यानी फोर्टी सेवन थाउजेंड, ये जो लेवल है दोस्तों प्रॉपर सपोर्ट का काम करेगा, क्योंकि इस लेवल पर 18 लाख का पुट सेलर जो होता है यहाँ पर अपना ओआई बना के बैठा हुआ है। तो कहीं ना कहीं इस लेवल को याद रखना, ये लेवल आपके लिए प्रॉपर सपोर्ट का काम करेगा। दोस्तों देखो option trading के लिए ऑप्शन डेटा बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप ऑप्शन डेटा रीड करना चाहते हैं तो मैं यही बोलूँगा आप फायर्स का इंस्टा ऑप्शन आप यूज़ कर सकते हो, जहाँ पर दोस्तों इसमें बहुत सारे फीचर है, जहाँ पर जर्नल का भी ऑप्शन है एप्लीकेशन में, जहाँ पर डेट दिखेगा आप जर्नल ही बना सकते हो, कुछ इसमें लिख भी सकते हो अपना। अगर आपने ट्रेडिंग जिस लॉजिक पे आपने ट्रेड लिया है वो वहाँ पर आप उसमें सेव भी कर सकते हो, चार्ट भी डाल सकते हो। तो कहीं ना कहीं इसमें बहुत सारे फीचर है, अगर आप इसका एप्लीकेशन यूज़ करोगे दोस्तों, मैं खुद अभी फायर्स की तरफ शिफ्ट हो रहा हूँ। अपस्टॉक में मेरा वहाँ पर ही पैसा पड़ा हुआ है, फायर्स में स्कैल्पिंग के लिए मैं यहाँ पर भी शिफ्ट हो रहा हूँ। तो कहना चाहता हूँ अगर आप अकाउंट ओपन करना चाहते हैं दोस्तों, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन दे दिया है। देखो free of cost data read अगर आपको मिल रहा है तो इस अपॉर्चुनिटी को मत छोड़ो, मेरे हिसाब से आप अकाउंट ओपन कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। चलिए गाइस करते हैं स्टार्ट। कहना चाहूँगा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर आप इस वीडियो को यहाँ तक देख रहे हो। दोस्तों थोड़ा सा लॉजिक समझो। अब मैं आपको बताऊंगा कि आखिर में बैंक निफ्टी यहाँ से नीचे क्यों आया। इस जोन को समझो कि जब बैंक निफ्टी इस पॉइंट पे प्रॉपर सपोर्ट लेके यहाँ पर इसने एक अच्छा खासा ग्रीन कैंडल, एक छोटा सा डोजी टाइप का कैंडल बनाया था, मार्केट जब कहीं ना कहीं ओपन हुआ तो इसी पॉइंट के आसपास रिजेक्शन लेके नीचे आया, साइडवेज हुआ, फिर मार्केट यहाँ से ब्रेकआउट दिया। मार्केट ने क्या करा कि इस पॉइंट पर इस पॉइंट पर सेलिंग आई बैंक निफ्टी में। सेलिंग आने के बाद यहाँ पर सेलर ने क्या करा कि इसको सेलर यहाँ पर नीचे लेकर आए। कुछ सेलर यहाँ पर आए भी हैं ट्रेन लाइन रिजेक्शन पे, यहाँ पर सेलर आए भी है, बट मार्केट क्या दोस्तों हमसे दो कदम आगे। तो मार्केट ने क्या करा, चलो जी यहाँ पर सेलर आए हैं उनको निकालते हैं, उनको निकाला और जिन लोगों ने ट्रेन लाइन का यूज़ नहीं किया होगा वो लोग यहाँ पर बाई किए स्कैल्पिंग के लिए और उनको जस्ट हंट कर दिया, डायरेक्ट मार्केट नीचे आ गया। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्टॉप लॉस हंटिंग हुई है। जो दोस्तों यहाँ पर फंसे हैं ना गाइस, उनका बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ इस पोजीशन पे। और यहाँ पर कौन फंसे होंगे मैं बताऊँ मैं आपको। यहाँ पर दोस्तों वो बंदा फंसा होगा जो ग्रीडी होगा, जो लालची होगा। नहीं यार मार्केट ऊपर जा रहा, ब्रेकआउट कर गया ना, चलिए भाई पेल देते हैं। और वो क्या हुआ, मार्केट ने उनको यहाँ पर पेल दिया, मार्केट ने उनको यहाँ पर अच्छे तरीके से स्टॉप लॉस हटा दिया उनका। तो बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर स्टॉप लॉस हंटिंग हुई है। अब इसके पीछे लॉजिक क्या है, देखो लॉजिक समझना। लॉजिक तो ये मैंने बता दिया, बट इस रीज़न समझो आपकी, ये रीज़न काम आ सकता है मार्केट के लिए, आपके लिए प्रॉपर काम करेगा। कैसे आपको दिखाता हूँ। देखो इस पॉइंट पर काफ़ी लोग ट्रेप हुए हैं, तो काफ़ी लोगों ने अपनी पोजीशन को कैरी फॉरवर्ड में कन्वर्ट किया होगा। यार ज़्यादा लॉस हो रहा है, होल्ड कर लेता हूँ बीटीएसटी के लिए सी ऑप्शन, ठीक है। यहाँ पर समझना मार्केट ने क्या करा, अगर अपन देखें तो डबल टॉप टाइप का इसने एक पैटर्न भी बना दिया, ठीक है। और अगर आप मार्केट में देखते हो तो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक नेकलाइन भी है और एक जोन भी है। और मैंने आपको क्या बताया, 47,200 का ऑप्शन चेन देखो, यहीं पर आ जाओ और यहाँ पर देखो इस लेवल पर है ना, अगर मंडे के दिन मार्केट क्या होता है, इस जोन के अंदर ओपन होता है, तो 47,200 का जो लेवल है, ये जो लेवल दोस्तों आपके लिए प्रॉपर रिजेक्शन का काम करने वाला है। बट मेरा क्या प्लान है आपको दिखाता हूँ। देखो अगर हम यूएस मार्केट को देखें तो वो मार्केट यहाँ पर पॉजिटिव है, बट इतना भी कोई ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है। तो मेरा जो विचार है कि मार्केट में जो तीन दिन का हॉलीडे पड़ा हुआ है, ये कहीं ना कहीं फ्लैट ओपनिंग का साइन देगा, ठीक है। फ्लैट ओपनिंग यानी मार्केट जहां पर बंद हुआ उसके आसपास यहाँ पर 50 पॉइंट 70 पॉइंट के आसपास यहाँ पर ही ओपन होने की पूरी संभावना है। दोस्तों आपको ध्यान देना है कि जो मैंने आपको डेटा बताया कि 47,000 के लेवल पर पुट सेलर वहाँ पर जो है 18 लाख का पुट राइटर वहाँ पर बैठा हुआ है, ठीक है, मैंने आपको ये बताया है।
तो क्या करना है, जैसे मार्केट 47,000 पे आएगा, इस जोन पर आएगा 47,000, समझना नीचे भी आ जाए 47,980 के जोन में भी आएगा मार्केट, यहाँ पर एक रिवर्सल लेगा ऊपर जाने के लिए। कहाँ तक वो लेगा, यहाँ पर 47,210 यहाँ तक जाने की पूरी पॉसिबिलिटी अगर मार्केट इस पॉइंट पर ओपन होके यहाँ तक जाता है तो। क्योंकि दोस्तों ये प्रॉपर एक सपोर्ट एरिया है जहाँ पर इसमें बाइंग वापस आएगी। देखो मार्केट का एक रूल होता है, मार्केट भले सीधा ऊपर गया, क्या करता है मार्केट, आता है रिट्रेसमेंट लेता है फिर गिरता है। ये आपने देखा भी होगा कि मार्केट ऊपर गया, रिट्रेसमेंट लिया, फिर ऊपर गया। तो कहीं ना कहीं अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है 47,000 के आसपास, तो यहाँ पर बाइंग देखने को मिलेगी 200 पॉइंट की। फिर मार्केट में कहीं ना कहीं इस पॉइंट पर रिजेक्शन आएगा, फिर मार्केट कहाँ तक आ सकता है, फिर वापस आ सकता है 47,000 पर। ठीक है, अब यहाँ पर मैंने आपको बता दिया कि भाई स्कैल्पिंग किस तरीके से कर सकते हैं। अब ध्यान देना कि मार्केट में एक बड़ा मूव कहाँ पर आ सकता है। देखो अगर बैंक निफ्टी को सेलिंग साइड में आना है, बैंक निफ्टी को वापस जोन के अंदर आना है, दोस्तों इस कैंडल का हाई देखो, जैसे इसके नीचे प्राइस आता है तो फिर अपने को जो है बैंक निफ्टी में गिरावट देखने को मिल सकती है। 46,944 ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों जैसे इस लेवल का ब्रेक होगा ना तो 47,000 के लेवल पे जो पुट सेलर बैठे हुए हैं ना वो निकलना स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि उन्होंने पुट को सेल किया ना कि पुट को बाय किया है। वो सेलर का डेटा होता है ऑप्शन चेन में, तो वो वहाँ से निकलना स्टार्ट करेंगे। तो क्या होगा, अपने को एक गिरावट पुट साइड में एक शॉर्ट कवरिंग अपने को देखने को मिलेगी सेलर के डेटा के हिसाब से। तो फिर कहीं ना कहीं अपने को जो बैंक निफ्टी है 46,800 एंड 46,750 पर आपको आता हुआ देखने को मिलेगा। और 46,750 का जो लेवल दोस्तों ये एक सपोर्ट एरिया है, ये जोन जो है यहाँ पर एक सपोर्ट एरिया और यहाँ पर बहुत ही अच्छी लिक्विडिटी है, तो यहीं पर प्राइस सपोर्ट है वापस एक बाउंस बैक इस तरीके से दे सकता है अगर ये सेलिंग की तरफ आता है तो। अब यहाँ पर दोस्तों क्या होता है कि मेरा जो व्यू है समझना, ये क्या है, रिजेक्शन लेवल है दोस्तों, ये व्यू बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एक रिजेक्शन लेवल है, ठीक है। अगर मार्केट 47,210 के ऊपर सस्टेन करता है तो आपको आराम से यहाँ पर 47,400 दिख जाएगा, यानी यहाँ तक आपको दिख जाएगा अगर ये ऊपर लेवल ब्रेक करता है। या फिर दोस्तों क्या होता है, मार्केट के लिए कहीं ना कहीं एक अपॉर्चुनिटी बन जाएगी ये वाली, ये कहीं ना कहीं साइडवेज की अपॉर्चुनिटी बन जाएगी। क्यों? क्योंकि देखो 47,200 का जो लेवल है रिजेक्शन लेवल है, ठीक है, यहाँ पर जानबूझकर कॉल सेलर का डेटा आ जाएगा और 47,000 एक प्रॉपर PSY level, तो यहाँ पर पुट राइटर आ जाएंगे। तो मार्केट क्या करेगा फिर इस रेंज के अंदर जिगजैग होगा। बट मैंने स्टार्टिंग बता दिया कि 47,000 के लेवल पर यहाँ पर क्या होगा, एक अपने को बाउंस बैक देखने को मिलेगा।
आई होप दोस्तों आपको बैंक निफ्टी का लॉजिक समझ में आया होगा। अगर आपको लॉजिक समझ में आया तो प्लीज़ कमेंट करना, साथ में वीडियो को लाइक करना और टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना दोस्तों, जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। चलिए अब यहीं पर आते हैं कि आखिर में निफ्टी में किस तरीके से प्लान करना है। दोस्तों थोड़ा सा वीडियो बड़ा रहता है, माफ़ी चाहता हूँ यार, क्योंकि मैं हमेशा क्या करता हूँ, मैं एक ये नहीं बोलता हूँ इस ऊपर ही जाएगा मार्केट, भाई ऊपर ही बाई कर लो, अपना व्यू ये नहीं है। अपन ये चाहते हैं कि यार मार्केट को भविष्य किसी ने नहीं देखा है, हम कुछ लेवल को मार्क करके वहाँ पर उसकी अपॉर्चुनिटी को फाइंड कर सकते हैं। तो मैं वही बताता हूँ आपको, जिससे काफ़ी लोग इस चैनल को सपोर्ट भी कर रहे हैं और इस वीडियो को हमेशा प्यार भी करते हैं। चलिए जी यहीं पर आते हैं कि आखिर में निफ्टी में किस तरीके से प्लान करना है। तो देखो अगर हम निफ्टी में देखें तो Nifty higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, फिर एक हायर हाई, और ये जब ट्रेंड लाइन पर आएगा तो क्या बनेगा, हायर लो बनेगा। समझ में आ गया होगा आपको। और कहीं ना कहीं मार्केट क्या कर रहा है, लिक्विडिटी यहाँ पर आ रही है इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से और इस तरीके से, ठीक है। बट यहाँ पर समझना किस तरीके से प्लान करना है। देखो मार्केट के लिए गई इसमें लिख के देता हूँ, बाईस हज़ार दो सौ का लेवल एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया है। इस लेवल पर मार्केट एक बाउंस बैक दे सकता है, आपको स्कैल्पिंग के लिए बाय साइड में एक अपॉर्चुनिटी दे सकता है मार्केट। मैं आपको दिखाता हूँ, देखो मार्केट में जो गिरावट हुई है लास्ट टाइम पे दो कैंडल में आप देख रहे हो कितना, 250 पॉइंट का फुल, दो कैंडल में 15 मिनट का चार्ट है। 30 मिनट के अंदर ये मार्केट कहीं ना कहीं जो यहाँ पर ये ऊपर गया था, कितने टाइम में आपको दिखा देता हूँ, चेक करोगे आप डेट रेंज में आपको दिखा देता हूँ, मात्र 30 मिनट के अंदर कितना गिरा, 250 पॉइंट। और इसको ऊपर जाने के लिए कितना टाइम लगा, 4 घंटा 45 मिनट, 30 मिनट के अंदर नीचे आ गया है, ठीक है। बट इस लेवल पर पुट राइटर बहुत ज़्यादा है, तो मेरा ऐसा मानना है बाईस दो सौ पर जब प्राइस आएगा तो यहाँ पर एक बाउंस बैक देखने को मिलेगा और प्राइस आएगा बाईस हज़ार दो सौ पैंसठ, दो सौ पैंसठ ये जाएगा। अगर इसका ब्रेकआउट करता है तो आपको आराम से बाईस हज़ार तीन सौ के लेवल भी दिखा देगा अप साइड में। कहीं ना कहीं मैं यही कहूँगा क्योंकि मार्केट की पूरी संभावना है फ्लैट ओपन होने की। अगर मार्केट नीचे आता है बाईस दो सौ के दो सौ टच करता है तो यहाँ पर एक बाइंग आपको देखने को मिलेगी, जो आपका टारगेट रहेगा बाईस दो सौ पैंसठ। और अगर ये दो सौ पैंसठ का ब्रेकआउट होता है तो फिर अपने को यहाँ पर बाईस तीन सौ एंड बाईस तीन सौ पचास के लेवल अपने को अपसाइड में देखने को मिल सकते हैं। और दोस्तों आपको सेल कब करना है, जब मार्केट बाईस दो सौ के नीचे आए और बाईस एक सौ अस्सी के नीचे प्रॉपर, जैसे मार्केट मान के चलो कि भाई मार्केट कहीं ना कहीं क्या हुआ, बाईस दो सौ का ब्रेक किया, रिजेक्शन लिया, फिर बाईस एक सौ अस्सी का लेवल इस तरीके से ब्रेक किया, तो फिर अपने को निफ्टी में गिरावट देखने को मिली कहीं ना कहीं बाईस एक सौ पचास, बाईस हज़ार एक सौ एंड बाईस हज़ार पचहत्तर, ये अपने को लेवल यहाँ पर जो है निफ्टी में देखने को मिल सकते हैं अगर इस तरीके से ब्रेक होता है तो ध्यान देना। एंड दोस्तों ये जो लेवल देख रहे हो ये लेवल एक रिजेक्शन एरिया है बाईस तीन सौ साठ, क्योंकि आप मैंने आपको बताया था कि बाईस चार सौ का जो लेवल है हेवी कॉल राइटर का नंबर है, तो यहाँ पर सेलर हावी हुए थे, तो कहीं ना कहीं आप देख सकते हो बाईस चार सौ, तो यहाँ पर कॉल राइटर बढ़ेंगे तो बाईस तीन सौ साठ का जो लेवल रहेगा वो आपके लिए रिजेक्शन लेवल बन सकता है इस पॉइंट पे, ये वाला जहाँ पर मार्केट ब्रेकआउट भी कर देगा ना तो ट्रिप भी करेगा। और मेरे हिसाब से अगर ये नीचे आता है और इसका सपोर्ट लेता है तो रिट्रेसमेंट देगा, फिर इस तरीके से आ सकता है। ये मेरा व्यू है निफ्टी का। दोस्तों ये था अपना निफ्टी का और बैंक निफ्टी का प्रेडिक्शन वीडियो। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो यार प्लीज़ कमेंट करो, बताओ, ठीक है। साथ में वीडियो को सपोर्ट करो, यानी वीडियो को लाइक करो, एंड दोस्तों आपके भाई को सपोर्ट करो, सब्सक्राइब करो। एंड अगर आपने टेलीग्राम को ज्वाइन ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन करो, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया। मिलते हैं आपसे यार नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत और आप सभी को जय श्री राम।